सपा और बसपा के मजबूत गठबंधन से कांग्रेस और बीजेपी की रातों की नींद उड़ गई है। उसका ये बहुत बड़ा कारण है कि जहां सभी लोग अपने अपने खेमे से लड़ने की बात कर रहे थे, वहीं बीजेपी दूसरे के खेमे में जाकर सेक लगाने लग रही थी और उन्होंने सोचा था कि अपना इस गठबंधन को तोड़ देंगे, लेकिन ये गठबंधन नहीं टूट पाया और ये कहीं मजबूत ज्यादा गठबंधन नजर आता जा रहा है। तेजस्वी यादव, आरजेडी वगैरह जैसी बहुत सारी पार्टियां आज बसपा के साथ खड़ी हो गई हैं और उन्होंने अपने कई बातों में कहा है कि प्रधानमंत्री के लिए हम अपनी दावेदारी नहीं रखते हैं, लेकिन समर्थन की बात आएगी तो बहन कुमारी मायावती को हम अपना समर्थन देकर बीएसपी के हाथ मजबूत करेंगे। हर एक व्यक्ति की नजर यह है कि बहन कुमारी मायावती चुनाव लड़ेंगी या नहीं लड़ेंगी और लड़ेंगी तो कहां से लड़ेंगी। सूत्रों के मुताबिक हम आपको बता दें कि बहन कुमारी मायावती लड़ सकती हैं नगीना से चुनाव, क्योंकि बसपा सुप्रीमो मायावती नगीना सुरक्षित सीट मानी जाती है और लोकसभा सीट से लोकसभा चुनाव लड़ सकती हैं। वहां सपा दूसरे नंबर पर और बसपा तीसरे स्थान पर रही थी, क्योंकि बहन कुमारी मायावती जब पहली बार लोकसभा चुनाव लड़ा था तो उन्होंने नगीना से ही लड़ा था और वो उनकी बहुत पसंदीदा सीट है और वहां से वो आज तक इलेक्शन भी नहीं हारी हैं, क्योंकि मायावती इस इलाके से वाकिफ हैं। नगीना सीट पर मुस्लिम व दलितों की तादाद 55% से अधिक है, 7-8% जाट मतदान भी है। रालोद से गठबंधन की स्थिति में इसे इसका लाभ भी मिल सकता है। तो अगर ये सारी चीजें हो जाती हैं तो 2019 के अंदर बहन कुमारी मायावती को कोई भी नहीं रोक पाएगा प्रधानमंत्री बनने से। सपा बसपा के मजबूत गठबंधन, इस गठबंधन ने सभी के आंकड़े खराब कर दिए हैं। अब देखते हैं कि 2019 के अंदर बहन कुमारी मायावती अपने आंकड़ों को मजबूत करके कितनी सीटों को अपनी सुरक्षित कर पाएंगी। इसी तरीके के वीडियो को देखते रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि सभी खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले। ये थी SM news की रिपोर्ट।